दोस्तों, क्या आप लोन लेना चाहते हैं लेकिन CIBIL score, higher interest rate और लॉट्स ऑफ पेपर वर्क से परेशान है? तो घबराइए मत, अब आप आपकी म्यूचुअल फंड के इन्वेस्टमेंट के अगेंस्ट भी लोन ले सकते हैं। जी हां, हम म्यूचुअल फंड क्यों लेते हैं? क्योंकि हमारे कुछ financial goals होते हैं जिनको हम पूरा करना चाहते हैं। तो लॉन्ग टर्म के लिए हम म्यूचुअल फंड में वन टाइम इन्वेस्टमेंट करते हैं। अब ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए रखते हो तो आप स्क्रीन के ऊपर एक चार्ट देख रहे हो, तो आप अगर 26 साल 25 साल तक म्यूचुअल फंड के इन्वेस्टमेंट रखते हो तो 3 लाख की इन्वेस्टमेंट अगर आप सालाना 14% भी रिटर्न कमाते हो तो आपकी जो इन्वेस्टमेंट है वो 90 लाख तक चली जाती है। लेकिन ये पैसे आप निकालोगे 26 साल बाद या 25 साल बाद। अगर आपको कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है, इमरजेंसी सिचुएशन आ जाती है, कोई मेडिकल सिचुएशन हो सकती है या फिर घर में शादी हो सकती है और इमरजेंसी आपको पैसे की जरूरत पड़ सकती है, या फिर आपके बच्चे की स्कूल की फीस हो गई, कुछ नहीं हुआ तो आप एक ट्रेडर हो और आपको मार्जिन कॉल आ जाता है आपके ब्रोकर से, तो इस वक्त आपको बहुत ज्यादा जरूरत होती है कि पैसे किस तरीके से मैं वहां पे दे सकूं। तो इसके लिए आपके पास दो ऑप्शन होते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है कि आपकी म्यूचुअल फंड की जो इन्वेस्टमेंट है आप उसको रिडीम कर लो। लेकिन म्यूचुअल फंड में आप जब भी रिडीम करने के लिए जाते हैं तो बैंक अकाउंट में पैसा आता है 3 या 4 दिन के बाद, तो आपकी जो नीड्स है दूसरे दिन जो आपको पैसे चाहिए वो कंप्लीट नहीं होती है। तो दूसरा ऑप्शन आपके पास आता है म्यूचुअल फंड के इन्वेस्टमेंट के अगेंस्ट लोन लेना। आज की इस वीडियो में मैं आपको यही प्रोसेस बताने वाला हूं कि वोल्ट मनी की मदद से आप आपके म्यूचुअल फंड के इन्वेस्टमेंट के अगेंस्ट लोन कैसे ले सकते हैं। अब मान लो आपने जो म्यूचुअल फंड के इन्वेस्टमेंट किए हैं वो 7 से 10 महीने के बीच में हो गए हैं, उसकी इन्वेस्टमेंट की जो टाइमिंग है, तो आपको अगर रिडीम करना है तो उसके ऊपर short term capital gain tax देना पड़ेगा। और मान लो एक साल से ज्यादा भी आपने म्यूचुअल फंड रखे हैं तो उसके ऊपर भी आपको long term capital gain tax देना पड़ेगा अगर सारे यूनिट्स आप बेच देते हो तो। तो आपको टैक्स भी भरना पड़ेगा और पैसे भी लेट आएंगे। तो इसके अलावा आप आपके म्यूचुअल फंड के अगेंस्ट लोन लेते हो तो आपको कोई टैक्स भरने की जरूरत नहीं है, आपका डिसबर्समेंट जो है वो बहुत जल्द हो सकता है और एलिजिबल क्राइटेरिया आपका यहां पे आप चेक कर सकते हो। तो वोल्ट मनी आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो एलिजिबल क्राइटेरिया 15 सेकंड में चेक करवाता है और लोन का डिसबर्समेंट जो है वो 4 घंटे में कर देता है। तो अगर इमरजेंसी सिचुएशन में पैसे की जरूरत होगी तो आप इसे यूज कर सकते हैं। अब ये किसके लिए यूजफुल है, इसका रिक्वायरमेंट क्या है, क्राइटेरिया क्या है, सारी चीजें देखेंगे। उसके साथ साथ एप्लीकेशन के ऊपर जाके पूरी प्रोसेस कैसे कंप्लीट करनी है यह भी मैं बताने वाला हूं। अगर वोल्ट मनी से आपको भी लोन का एलिजिबल क्राइटेरिया चेक करना है तो उसके लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। आप वहां जाके आपका अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं और फ्री में लोन की एलिजिबिलिटी भी चेक कर सकते हैं।
अब आते हैं इसकी रिक्वायरमेंट के ऊपर। इसकी जो सबसे पहली रिक्वायरमेंट है वो है आपकी म्यूचुअल फंड की जो इन्वेस्टमेंट है वो मिनिमम पचास हजार रुपए की होनी चाहिए। यहां पे हम सिर्फ वन टाइम इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं, ना कि एसआईपी की बात कर रहे हैं। तो मिनिमम अगर पचास हजार या उसके ऊपर आपकी इन्वेस्टमेंट है तो आप एलिजिबल हो जाते हो इस प्रकार के लोन के लिए। अब दूसरा है कि लोन कितना मिलेगा, तो इसका जो एलिजिबल criteria है, इस criteria में आपको पच्चीस हजार से लेके दो करोड़ रुपए तक का लोन मिल सकता है। लेकिन कुछ चीजें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। अगर आपने प्योरली इक्विटी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट की है तो आपको पचास परसेंट आपके इन्वेस्टमेंट के लोन मिलेगा। मान लो आपने इक्विटी म्यूचुअल फंड में एक लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट की है तो आपको पचास हजार रुपए का ही लोन मिलेगा। दूसरी चीज, अगर आपकी इन्वेस्टमेंट प्योरली डेट फंड में है, यानी कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज या कॉर्पोरेट बॉन्ड में आपने इन्वेस्टमेंट करी है, तो आपका जो ये criteria है वो अस्सी परसेंट तक हो जाता है, यानी कि आपको जो लोन है वो अस्सी परसेंट तक का मिलेगा। मान लो आपकी इन्वेस्टमेंट एक लाख रुपए की है तो आपको अस्सी हजार का लोन यहां पे मिल सकता है। और तीसरा, अगर आपने लिक्विड फंड में इन्वेस्टमेंट कर रखी है तो आपको नब्बे परसेंट तक का लोन मिल सकता है, यानी कि एक लाख रुपए के ऊपर नब्बे हजार का लोन मिल सकता है अगर लिक्विड फंड में इन्वेस्टमेंट कर रखी है तो। अब दूसरी रिक्वायरमेंट के ऊपर आते हैं, आपकी एज जो है वो अठारह से पैंसठ के बीच में होनी चाहिए। उसके साथ साथ आपके पास आपका पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड और आधार कार्ड एक दूसरे से लिंक होना चाहिए। उसके साथ साथ रजिस्टर मोबाइल नंबर, वो भी आधार कार्ड से लिंक किया हुआ, रजिस्टर ईमेल एड्रेस और बैंक डिटेल्स, ये सारी चीजें अगर आपके पास है और आपके पास म्यूचुअल फंड की इन्वेस्टमेंट है तो आप इस लोन के लिए एलिजिबल हो जाते हो। अब आते हैं दूसरे पॉइंट के ऊपर। जब आप personal loan लेने जाते हो तो आपको हायर इंटरेस्ट रेट देना पड़ता है। वो इंटरेस्ट रेट चौदह परसेंट से लेके सोलह परसेंट के बीच में हो सकता है। कुछ कुछ बैंक्स आजकल तेरह परसेंट पे भी personal loan दे देते हैं। लेकिन अगर आप इस फैसिलिटी को यूज करते हो, वोल्ट मनी से म्यूचुअल फंड के अगेंस्ट लोन लेते हो, तो आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा नौ परसेंट से ग्यारह परसेंट के बीच में। यानी कि आप समझ रहे हो, personal loan से काफी कम इंटरेस्ट रेट पे आपको यहां पे लोन दिया जा रहा है। दूसरा, अगर आप personal loan लेने जाते हो तो आपको सिबिल स्कोर देखना पड़ता है, बैंक के स्टेटमेंट्स जमा करने होते हैं, आप कहां पे जॉब करते हैं, आपकी पोजीशन क्या है, ये सारी चीजें आपको बैंक को बतानी पड़ती है, सारे प्रूफ आपको देने पड़ते हैं, प्रोसेसिंग फी देनी पड़ती है। तो ये सारी चीजें आप अगर टालना चाहते हैं तो आप वोल्ट मनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। म्यूचुअल फंड के अगेंस्ट आपको लोन लेना है तो आपसे ना सिबिल स्कोर पूछा जाएगा, ना कोई पेपर वर्क कंप्लीट किया जाएगा, ना आपको बैंक के डॉक्यूमेंट्स देने पड़ेंगे, ना आपको ये बताना पड़ेगा कि मैं यहां पे जॉब करता हूं, मेरा प्रोफेशन ये है, मेरी पोजीशन ये है, ये सारी चीजें बताने की जरूरत नहीं है। आपको सिर्फ बताना है कि मेरी इन्वेस्टमेंट कितनी है, वो तो आपके पैन कार्ड से लिंक होता है, वो पता ही चल जाता है।
तो जैसे ही पैन कार्ड नंबर आप एंटर करते हो, आपकी जो भी इन्वेस्टमेंट है वो वहां पे दिखाई देगी और उसके हिसाब से आपको कितना लोन मिलेगा वो भी आपको वहां पे बताया जाएगा। दूसरा फीचर यहां पे है ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी का। अब जिन लोगों को ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी के बारे में पता नहीं है उनको मैं बता दूं, अगर आपको ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी मिलती है तो आपको एक सर्टन अमाउंट दी जाती है अनलॉक करके कि आपकी जो Eligibility है वो इस सर्टन अमाउंट की है, ये आपका ओवरड्राफ्ट है और इसमें से आप कितने पैसे निकालोगे उसके ऊपर ही आपको इंटरेस्ट लगेगा। अब बैंक में जाओगे तो वही होता है, यहां पे भी वही प्रोसीजर है। मान लो आप 10 लाख रुपए के ओवरड्राफ्ट के लिए एलिजिबल हो, अब उसमें से आपने 5 लाख रुपए अनलॉक कर दिए, आपको जरूरत है इसकी वजह से। अब उस 5 लाख रुपए में से भी आपको सिर्फ 1 लाख रुपए की जरूरत है, तो 4 लाख आप अवेलेबल कैश में वैसे ही रखोगे और 1 लाख सिर्फ बैंक में विड्रॉल करोगे। अब आपको जो इंटरेस्ट लगना है वो सिर्फ उस 1 लाख के ऊपर लगना है, बाकी के 4 लाख रुपए आपने अभी तक यूज नहीं किए हैं, उसको हाथ नहीं लगाया है, तो उसके ऊपर कोई भी इंटरेस्ट नहीं लगेगा। जितने पैसे आपने बैंक में विड्रॉल किए हैं उतने पैसे पे ही आपको इंटरेस्ट देना है। और यही चीज आप loan against mutual fund में भी कर सकते हो। मान लो आपको 1 लाख रुपए की जरूरत है और आपने 5 से 7 लाख रुपए अनलॉक करके रखे हैं, तो 1 लाख रुपए विड्रॉल कर लो, जो भी इनका इंटरेस्ट होगा 9 से 11% के बीच का वो आपको देना होगा। और सबसे अनोखा फीचर यहां पे एक है, आपको यहां पे सिर्फ इंटरेस्ट का ईएमआई भरना है, प्रिंसिपल अमाउंट नहीं। कोई भी प्रिंसिपल अमाउंट यहां पे भरने की जरूरत नहीं है। आप बाद में जब आपके पास पैसे जमा हो जाए तो वो प्रिंसिपल अमाउंट आप एक साथ भर सकते हो और उसके लिए भी रीपेमेंट का कोई भी फीस आपको नहीं चार्ज किया जाता। तो महीने के महीने सिर्फ जो छोटा सा इंटरेस्ट होगा वो पे करो, प्रिंसिपल अमाउंट नहीं पे करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक साथ जब पैसे जमा हो जाएंगे तब आप सारा प्रिंसिपल वहां पे भर सकते हो। अब बहुत लोगों का क्वेश्चन होगा कि प्रोसेसिंग फी लगनी है या नहीं लगनी है। अब इतनी सारी चीजें कर रहे हो तो ये प्रोसेसिंग फी तो लेंगे ही ना, तो 1% की प्रोसेसिंग फी आपको यहां पे देनी पड़ती है और वो कहीं भी जाओ, आप कोई भी लोन प्रोसेस में जाओ तो वो प्रोसेसिंग फी आपको देनी है, लेकिन आपको 1% की प्रोसेसिंग फी यहां पे देनी होती है और उसके बाद आपका जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाता है। अब हम आते हैं पूरी प्रोसेस के ऊपर, किस तरीके से आप लॉगिन कर सकते हो, किस तरीके से आप Eligibility चेक कर सकते हो और किस तरीके से अकाउंट ओपन करके लोन यहां से ले सकते हो, उसके ऊपर नजर डालते हैं। और आप देखिए अब मेरे मोबाइल स्क्रीन के ऊपर सारी चीजें आपको दिखाई देंगी। सबसे पहले तो इनको वेबसाइट के ऊपर आपको जाना है और मोबाइल नंबर और पैन कार्ड नंबर एंटर करके आपकी Eligibility फ्री में चेक करनी है। उसके बाद आपको ओटीपी आएगा, ओटीपी आपको एंटर करना है और आप थोड़ी ही वक्त में देख सकते हो कि आपकी क्रेडिट लिमिट कितनी है। जैसे कि आपको यहां पे दिखाई दे रही है कि क्रेडिट लिमिट 31 लाख के आसपास है।
अब आपको आपका अकाउंट ओपन करना है आपका ईमेल एड्रेस यूज करके। ईमेल एड्रेस के बाद आपको ओटीपी आएगा, ओटीपी एंटर करना है, पैन कार्ड डिटेल्स और बर्थ डिटेल्स एंटर करनी है और उसके बाद कंटिन्यू करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू करते हो तो आपको जो क्रेडिट लिमिट है वो सेट करने का यहाँ पे मौका मिलता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो, आप आपकी जो सिलेक्टेड अमाउंट है वो यहाँ पे सेट कर सकते हो। जैसे हमने इस एग्जांपल में पांच लाख की जो लिमिट है उसे अनलॉक करने की यहाँ पे आ, कोशिश की है और पांच लाख रुपए की अमाउंट यहाँ पे अनलॉक की है। आपकी जो वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट करनी होगी। डिजी लॉकर की मदद से आपका पैन कार्ड और आधार कार्ड आपको यहाँ पे वेरीफाई करना होगा और उसके वेरिफिकेशन के बाद आपको एक स्टेप और करनी है, जो प्रोसेस है बैंक के ऐड करने की। जैसे कि आप देख रहे हो Aadhaar card PAN card verify हो गया है। अब आपको आपकी जो बैंक है वो सिलेक्ट करनी है। जो भी आपकी बैंक है वो यहां पे वेरीफाई करनी है। एक रुपया आपके बैंक में डिपॉजिट हो जाएगा, अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा और उसके बाद आपका ऑटो पे सेट हो जाएगा सक्सेसफुली। अब विड्रॉल नाउ पे आप देख रहे हो पांच लाख रुपए की अमाउंट है, उसमें से हम एक लाख रुपए निकाल रहे हैं और ओटीपी के जरिए एक लाख रुपए की जो प्रोसेस है, डिसबर्समेंट जो है वो कंप्लीट हो गई है। अब यहां पे आपको पता चल रहा है कि पांच लाख रुपए की जो अमाउंट है हमने यहां पे अनलॉक की थी और उसमें से रिक्वायरमेंट हमें थी सिर्फ एक लाख रुपए की, तो एक लाख रुपए ही हमें यहां पे निकालने थे, तो उतने ही पैसे हमने विड्रॉल कर लिए है। तो यह है ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। अभी भी अवेलेबल कैश में चार लाख रुपए आपको दिखाई दे रहे हैं, तो एक लाख रुपए जो हमने विड्रॉल किए हैं उसके ऊपर ही इंटरेस्ट पे करना होगा और जब आपके पास पैसे आ जाएंगे तो आप ये प्रिंसिपल के साथ पूरे पैसे पे कर सकते हो। उसके लिए आपको कोई भी प्री पेमेंट की फीस नहीं लगने वाली। तो यह है पूरी प्रोसेस वोल्ट मनी के जरिए लोन लेने की अगेंस्ट योर म्यूचुअल फंड। तो जो भी आपके म्यूचुअल फंड है, चाहे इक्विटी म्यूचुअल फंड हो, चाहे डेट म्यूचुअल फंड हो, चाहे लिक्विड लिक्विड फंड में आपने इन्वेस्टमेंट की है, तो उन सबका जो इन्वेस्टमेंट है उसको चेक किया जाएगा और उसके बेसिस के ऊपर आप कितने क्रेडिट लिमिट के लिए एलिजिबल है वो आपको बताया जाएगा। अब उसमें से भी आप जो अमाउंट अनलॉक करना चाहते हैं वो आप अमाउंट अनलॉक कर सकते हैं और उसमें से भी जो पैसे आप विड्रॉ करना चाहते हैं तो वो विड्रॉल कर सकते हैं। जैसे कि प्रोसेस में आपने देखा कि लिमिट हमें थी इकतीस लाख की, उसमें से पांच लाख रुपए हमने अनलॉक कर दिए और उसमें से एक लाख रुपए हमने निकाल लिए। तो जो एक लाख रुपए निकाले हैं उसके ही ऊपर आपको इंटरेस्ट देना है। तो ये सारी प्रोसेस है loan against mutual fund की। बहुत ही बढ़िया तरीके से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी जो इन्वेस्टमेंट है उसके अगेंस्ट में आपको लोन लेना है, क्योंकि ये एक सिक्योर तरीका है लोन लेने का। क्योंकि सिक्योरिटी आप क्या कर रहे हो, एक तरीके से प्लीज कर रहे हो, आपके जो भी एसेट है वो आप प्लीज कर रहे हो और उसके अगेंस्ट में लोन ले रहे हो। जैसे कि हम डीमैट अकाउंट जब इस्तेमाल करते हैं तो स्टॉक को प्लीज करते हैं और उसके ऊपर आप पैसे लेते हैं आपके डीमैट अकाउंट से, मतलब ब्रोकर से। वैसे ही आप क्या कर रहे हो, आपकी म्यूचुअल फंड के जो एसेट्स है उसको प्लीज कर रहे हो और उसके अगेंस्ट में पैसे उठा रहे हो। अब बैंक में जाओगे तो ये सारी दिक्कतें आपको झेलनी पड़ेगी और आपको बैंक में क्या होगा कि टाइम भी बहुत ज्यादा लगेगा, पेपर वर्क भी करना पड़ेगा और प्रोसेसिंग फी और बहुत सारी चीजें भी करनी पड़ेंगी। तो ये सारी चीजें आपको यहां नहीं करनी पड़ती है और आसानी से आपका लोन जो है वो डिसबर्स हो जाता है चार घंटे में। इनकी वेबसाइट पे जाओगे तो सिंपली लिखा हुआ है कि चार घंटे में आपका लोन डिसबर्स हो जाएगा अगर आप सही तरीके से एलिजिबिलिटी देखते हो तो। अगर आपकी कोई म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट नहीं है तो इस साइट के ऊपर जाने की चेष्टा ना करें, क्योंकि म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट ही नहीं है तो आपको लोन मिलेगा ही नहीं। मजाक कर रहा हूं, ये सच बात है। लेकिन तो ये है पूरा process loan against mutual fund का। I hope आपको पूरा प्रोसेस अच्छे से समझ में आ गया होगा, क्यों हमें म्यूचुअल फंड के अगेंस्ट में लोन लेना चाहिए, क्या क्या criteria है, किस तरीके के फीचर्स है, ये सारी डिस्कशन आज हमने इस वीडियो में की है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करना। अगर आप भी इस्तेमाल करना चाहते हैं ये फीचर तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है अकाउंट ओपन करने के लिए, आप वो लिंक का इस्तेमाल कर सकते हो। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।